यद्यपि आपका अतीत और वर्तमान बहुत कठिन और दर्दनाक रहा है, लेकिन आपका आने वाला कल सुंदर होगा। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। बाबा कहते हैं, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, आपका अतीत बहुत कठिन और दर्दनाक रहा है। तुम उस अतीत को याद कर कर के अपने वर्तमान को क्यों दुखी कर रहे हो? बीता हुआ पल तुम बदल नहीं सकते और अगले पल क्या होगा ये तुम नहीं जानते। इसलिए मेरे बच्चे, कल की चिंता क्यों करते हो? जो मनुष्य की इच्छा है ना, वो कभी ख़त्म नहीं होती। एक पूरी हो जाए तो दूसरी पैदा हो जाती है। मेरे बच्चे, कल तो तुमने आज की चिंता में बिता दिया और जो आज है वो कल की चिंता में बीत रहा है। तुम केवल चिंता ही करते रहते हो। चिंता कर कर के तुमने अपने मन की शांति को भंग कर दिया है। चिंता मत किया करो। चिंता करने से ज़िंदगी में बहुत दुख आते हैं, शरीर भी बीमार रहता है। तो क्या तुम अपना जीवन ऐसे ही बिता दोगे? तुम जानते हो ना कि मनुष्य जीवन कितनी मुश्किलों के बाद मिलता है। किस्मत वाले लोग होते हैं जिन्हें मनुष्य जीवन मिलता है। तो तुम इस जीवन को क्यों व्यर्थ गवा रहे हो? अच्छे अच्छे काम करो, अपने मन को बिजी करो। खाली बैठोगे तो तुम्हारे मन में बहुत विचार आएंगे। तो अपने सामने ज़िंदगी में कोई उद्देश्य रखो, उसको पूरा करने में अपने जी जान, अपनी मेहनत लगा दो, तो तुम्हारा जो अतीत है वो तुम्हें तंग ही नहीं करेगा। परमात्मा ने कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें तुम्हारे लिए दी हैं, प्रकृति कितनी सुंदर है, उनका आनंद लो ना, जी भर के लो। जो तुम्हारा वर्तमान है ना, उसको जी भर के जियो। सोचो कि ये ज़िंदगी मुझे दोबारा नहीं मिलेगी। और तुम मुझे सच्चे मन से कभी याद नहीं करते, मन से किया करो। तुम खाली शरीर रूप से मुझे याद करते हो, पूजा पाठ ये सोचते हो कि एक नियम है। नहीं, मेरे पास बैठा करो, मन की बात किया करो मुझसे, अपने मन को हल्का किया करो। और जब तुम्हारा मन बेचैन हो तो साईं साईं किया करो। मैं तुम्हारे मन को शांति दूंगा, मैं तुम्हें कभी अकेले दुख सहने नहीं दूंगा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम हिम्मत क्यों हारते हो? मैंने तुम्हें कहा है ना कि मैं तुम्हें भोजन, वस्त्र की कभी कमी नहीं आने दूंगा, फिर क्यों चिंता करते हो? तुम अपनी इच्छाएं सीमित रखो। अगर तुम्हारी इच्छाएं सीमित होंगी तो तुम्हें कभी भी दुख नहीं होगा। मेरे बच्चे, अगर तुम्हें तुम्हारा अतीत आवाज़ देने लगे तो उसे कोई जवाब मत दो, क्योंकि उसके पास आपको नया कहने के लिए तो कुछ भी नहीं होगा। जो तुम्हारा वर्तमान क्षण है ना, उसको आनंद से जियो।
और जो बीते हुए हसीन पल हैं मेरे बच्चे, कभी लौट कर नहीं आते, लेकिन कई हसीन पल ऐसे हैं जो तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं, तुम्हारी ज़िंदगी की लाइन में हैं। तुम उन हसीन पलों को अपनी ज़िंदगी में लेकर आओ। बीते हुए लम्हों को गम ना करो मेरे बच्चे, तुम खुश रहो। जब तुम चिंता में होते हो ना, मुझे भी चिंता रहती है, बस तुम निश्चिंत हो जाओ, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। अच्छा मेरे बच्चों, खुश रहो। मैं जब बाबा से जुड़ी तो मेरा अतीत भी अच्छा नहीं था, क्योंकि बहुत पैसा था और सब बिजनेस ख़त्म हो गए थे, तो मन बेचैन रहता था। पर जब बाबा आ गए तो उन्होंने मेरे अतीत को खबरदार कर दिया कि मेरे बच्चे को तंग करने की ज़रूरत नहीं। और जो मेरा वर्तमान था वो तो बाबा की मस्ती में बाबा के साथ खुश रहने लगा, क्योंकि उसे चिंता ही नहीं थी, क्योंकि उसका, उसको पता था कि बाबा जब साथ हैं तो भविष्य तो सुंदर होना ही होना है। इसलिए आप कभी चिंता मत किया करो, अगर आपका वर्तमान अच्छा है तो भविष्य बहुत अच्छा होगा। जो अतीत की यादें हैं ना, उनको ख़त्म कर दो। आपके हाथ में सब कुछ है, अगर आप सोच कर चलो ना तो सब ठीक हो सकता है। जो सफल है ना इंसान, वो भी हमेशा ही गिरे हैं, हारे हैं, पर उन्होंने कभी हिम्मत नहीं हारी, वो गिर गिर कर उठे हैं, इसलिए तो अपनी ज़िंदगी में सफल हुए हैं। तो आप अपनी ज़िंदगी में हिम्मत मत हारो और हमेशा खुश रहना सीखो। बाबा को हमेशा अपने साथ रखो। जब बाबा आपके साथ हैं तो आप हमेशा खुश रहोगे। ओम साई राम।